बसु मेरी ननद में नलाल, मोर मुकुट मकुरापृत कुंडल अरुड तिलक दिये भाल, मोहिन मूरत सावर सूरत नैना बने बिसाल, अधर सुधारस मुरली राजत उर्बै जन्ती माल, छुद्र घंडिका कटितट, सोभित नुपुर सबद रसाल, मीरा प्रभु संतन सुख धाई, भक्त बचल गोपाद। राम नारा ये रम जाने की वल लभम, अक्षुतम के शवम, क्रिश्न दामोद रम, राम नारा ये रम जाने की वल लभम, कौन कहता है भगवाने आते नहीं, लोग मीरा के जैते बुलाते नहीं हरपाल नाम के भगवान के एक भक्त थे, खोब भजन करते थे, खोब नाम जाब करते थे, भगवान की साधना करते थे, लेकिन वो ब्याह नहीं कर रहे थे, क्यों? उनकी इच्छा थी, जैसा मैं भजन करता हूँ, जैसी मेरी भक्ती है, जैसा मेरा भाव ठाकुजी के प्रती है, अगर ऐसी कन्या मिले, तो मैं ब्याह करूँगा, वरना जीवन भर ऐसे ही रहूँगा, तब ही उनके किसी रिष्टेदार ने बताया, तेरे लाय के कन्या मिल गई है मुझको, तो हरपाल जी बोले, क्या गुड़ है उस कन्या में, उनके रिष्टेदार बोला, कन्या की इच्छा है, मैं उसी से ब्याह करूँगी, जो प्रती दिन, एक हजार संतों को भोजन पवाता हो, प्रशाद पवाता हो, हरपाल जी बोले, मोहरत भी नहीं निक उसकी संग देखा जाता है, यह संगोज हो, यह फिर दुविधा हो, कि उसके संग मेरा जीवन कैसा चलेगा, इस पे तो मेरा वरोसा है, बड़िया ही चलेगा, मेरा ब्याह इसी से करवा दो, कुछ दिनों के पश्चात, हरपाल जी का ब्याह उस कन्या के साथ, बड़ी धू जंदर जी में आश्था थी, वे दोनों प्राता काल से ही उठकर कानह जी के भक्तों में लीन हो जाते थे, ततपश्चात दोनों दमपत्ती, एक हजार स्वाधों के भूजन की वेवस्था में लग जाय करते थे, यूं तो हर बार जी गाउं के धनी परिवार से थे, उन्हें वेवस्था करने में बहुत तकलीफ नहीं होती थी, सारी वेवस्था बहुत अच्छे धंग से सुक शांती पूर्वत हो जाया करती थी, कभी कभी साथ हो कि संख्या एक हजार से पंदरा सो, सोला सो तक हो जाती थी, पर वे बड़े ही बखुबी धंग से संचालित कर लिया करते थे, वे सब कुछ बहुत अच्छे धंग से चला रहे थे, इसी तरह कई वर्ष भी दिया, पर यह क्रम निरंतर जारी रहा, धीरे धीरे हरपाल जी किस सारी पूंजी इस भंदारे को संपन कराने में खर्च होती चली जा रही थी, धीरे धीरे पैसों की तंगी होने लगी, पर हरपाल जी ने इसका असर भंदारे पर पढ़ने नहीं दिया, भंदारा नित्य लगतार निरंतर जारी रहा, अब हरपाल जी भीतर से पूरी तरह खाली हो गये थे, उनके पास कुछ भी संपत्ती नहीं बची थी, पर उन्होंने यह बात अपनी पत्ती को न नहीं बताई, वे कही न कहीं से बंधारे की ववस्था कर लेते थे, पैसे खत्म हो जाने पर वे अपने आस-पास की दुकानों पर उधार माल लाकर बंधारी की ववस्था करने लगे, उनकी पारिवारिक प्रश्ट भूमी को देखते हुए, कोई किराने की दुकान वाला उन्हें माल देने से मना नहीं करता था। कुछ दिनों तक तो ऐसे ही चलता रहा। पर धीरे धीरे उधार की रकम बढ़ जाने पर दुकानदारों ने उनसे तकादा करना शुरू कर दिया। लेकिन वे उन सभी दुकानदारों का पैसा नहीं लोटा पा रहे थे। अब उनकी तकलीफें और बढ़ती जा रही थी। समान की विवस्था ना होते देख हर पार जी ने या फैसला किया कि वे धनी लोगों के हाँ अनाज की चोरी करेंगे। या फैसला करके वे रात्री में धनी लोगों के हाँ से अनाज की चोरी करने लगे। पुरी द्वारा लाय हुए अनाज से भे भंडारा कराने लगे। लेकिन कुछ ही दुनों में गाउं के लोगों को या शक होने लगा कि यहां आखिर कैसा चोर है जो धन, धौलर, सोना, चांदी, हीरे, जवराज छोड़ कर अनाज की चोरी करता है। अब लोगों ने अपने अनाज पर पहरा लगाना शुरू कर दिया, जिससे हरपाल जी अब अनाज की चोरी नहीं कर पा रहे थे। अब भंडारे को सुचारू रूप से चलाने के लिए हरपाल जी को कोई भड़ा पैसला करना था। अब वे अपना भेस पदल कर गाउं के बा और उसे जो कुछ भी धन प्राप्त होता था उसे भंडारे में लगा दिया करते थे। अब वे इसी तरह भंडारे को संचालित कर रहे थे। परन्तु कहीं न कहीं उनको यहाँ आत्म गलानी भी थी कि वे इस चोरी धकैती करके इस भंडारे को संचालित करवा रहे हैं। इस तरह के धारना मन में आते ही वा घंटो प्रभुजी के सामने हाथ चोड़ कर बैठ जाया करते थे और उनसे अपने द्वारा किये गए इस अपराद की माफी मांगा करते थे प्रभुजी से या प्रातना भी एक या क्या दे थे कि हे प्रभुजी मैं यह जानता हूं कि यह अपराद कर रहा हूं चोड़ी करना, डकैटी करना कोई अच्छी बत नहीं है इसके लिए मैं सजा का हस्थार हूं पर प्रभुजी जब तक मैं जीवित रहूँगा या भंडारा बंद नहीं हो तकता, इसके लिए आप मुझे जो सजा देंगे वा मुझे सुईकार है, प्रभुजी अपने इस भक्त की सची निष्ठा देखकर उससे बहुत प्रसन थे, एक दिन प्रभुजी ने फैसला किया कि वे अपने इस भक्त को साक्षा दर्शत देंगे, एक दिन प्रभुजी ने एक धनाड वैपारी का भेश बदल कर उसके पास जाने का मन बनाया, उन्होंने बहुत सारे रतन जड़ित आभूशडों को पहना, हाथों की दसों उंगलियों में रतन जड़ित अंगूठिया पहने, हाथों में सोने की छड़ी लेकर जो ही निकलने के लिए तयार हुए तो ठीक उसी समय माता रुकपड़ी भी वहीं आ गई, और प्रभुजी को इतना सजे धजे देखकर आश्चर में पड़ गई, उन्होंने इतना आधिक तयार होने का कारा जानना चाहा, तो पुरा खिस्ता सुना, तो रुकमडी जी भी गहरे आश्चर में पड़ गई, कि ऐसा कैसे हो सकता है, प्रभु जी का एक अनन्य भक्त अपना सब को छुलुटा के चूरी टुकहती करके प्रभु जी का नाम का भंडारा कर रहा है, आज भी चला रहा है, यहाँ भक्त तो भ प्रभल इच्छा होने लगी भगवान के ऐसे भक्त से मिलने की, उन्होंने अपने इस इच्छा को प्रभु जी के सामने प्रकट कर दिया, थोड़े मनोहार के पाद प्रभु जी मान गया, रुकमडी जी को अपने साथ लेकर चलने के लिए तैयार हो गया, अब मातार रु माता जी ने एक सेठ और सिठानी का रुप धारल करके हरपाल जी के गाउं के बाहर पकडंडी पर पहुचे, जहां पहले से हरपाल जी घात लगा कर अपने शिकार के आने का इंतिदार कर रहते, उन्होंने दूर से एक सेठ और सिठानी को गाउं की ओर आते देखा, इतने स पारे रत्न जड़ित आभुशुडों को पहना हुआ देखकर हरपाल जी कि तो हांखी ही फटी की फटी रह गी उनको लगा कि इन सेट और सिटानी को अगर लूट लिया जाए तो कुछ सालों तक तो लूट पार्ट करने की कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी और भंडारा भी सुचारू रुखते चलेगा यह सब सोच कर हरपाल जी दोड़कर सेट और सिटानी के नज्टिक पहुचे उनके करीब जाकर उन्होंने सेट और सिटानी का अभिवादन किया और उनसे वहां आने का कारण उचा हरपाल जी के पूछने पर सेट जी ने पताया कि वे दोनों दरसल राष्ता भटक गये हैं उन दोनों को पास के ही एक गाउं में निमंत्रण मिचाना था सेट जी की आप बात सुनकर हरपाल जी की आखे एकदम चमक पड़ी आज तो उन्हें लगा वह क्या दिन है शिकार खुद मेरे पास लुटने के लिए आया है उन्होंने सेट जी को या अश्वासन दिया कि वे दोनों निश्चिंद रहें और उन दोनों को स्विक्षा पूरवक दूसरे गाउं तक छोड़ कर आएंगे बस वे दोनों मेरे पीछे-पीछे साथ-साथ चलें प्रभु जी मन ही मन मंद मंद मुश्कुराएं और रुकमडी जी को साथ लेकर हलबार जी के पिछे-पिछे चल दिये थोड़ी दूर चलने के बाद जंगल का रास्ता आ गया घना जंगल देकर प्रभु जियो की उस समय व्यपारी का रोप धारा किये थे उन्होंने अपने चेहरे पर घबराहट लाते हुए हरपार जी से प्रश्न किया अरे ये तुम ह हम लोगों को कहा लेकर आये हो ये तो घना जंगल है तुमने तो कहा था कि हम दूसरे गाउं पहुचाएंगे तुम्हारे इरादे तो कुछ ठीक नहीं है प्रभु जी ने प्रश्न किया प्रभु जी की या बास सुनकर हरपार जी को यह लगा कि लगता है इन्हें मुझ प होते हैं इस जंगल को पार करते ही दूसरा काउं नदर आने लगेगा बस आप दोनों निश्चिन धोकर मेरे साथ चलते रहिए इतना कहकर बे तीनों घने जंगल की योग गए जंगल के बीचों बीच पहुचते ही एक जगे पर हरपार जी ठिठक कर खड़े हो गए उन्हो कुलते की बाहों को उपचड़ा कर अपने साथ लाया बड़ा सा छुरा निकाला और सेट जी क्योरतां दिया इतना बड़ा छुरा देकर सेट और सेटानी जी भैबीत होने लगे और अपने प्राणों की रक्षा की गुहार करने लगे उन दोनों को डर से कापता हुआ कर हरपाल जी ने कहा डर ये मस्तेर जी मैं कोई डाकू नहीं हूँ मैं एक लोटे रहा हूँ आपके पास अभी जो कुछ भी है दे दिजे मैं आपको और सेटानी जी को छोड़ दूँगा जो आप लोगों ने रत्न जडित आभुशर पहन रखे हैं एक एक कर गे दे दिज हरपाल जी कि इतना कहने पर प्रभु जी ने प्रश्ण किया आखिर तुम्हें चोरी डखाती क्यों करते हो क्या तुम्हें सजा से डर नहीं लगता तभी हरपाल जी ने छूरा दिखाते हुए कहा सुनो सेट जी ज्यादा हमसे चपर चपर मत करो चुप चाप जो कुछ भी है तुम्हारे पास वा मेरे हवाले कर दो यहां मेरे प्रभु जी का काम है इसके लिए वो मुझे जो भी सजा देंगे मंजूर होगी इतना कहकर हरपाल जी ने अपना गमच्छा जमीन पर बिच्छा दिया उन दोनों से अपने सारे जेवरात उतार कर रखने को कहा सेट हो स ठानी जी ने अपने सभी जात जड़ित इवर उतार कर रख दिये तभी हरपाल जी की नजर सेट जी की उस उंगली पर पड़ी जिसमें उन्होंने हीरे से जड़ा एक शला पहन रखना था हर्पाल जी ने सेड़ जी से उतार कर देने को कहा। पर वह छला अत्यधिक कसा होने के कारण उगली से निकल ही नहीं रहा था। अब हरपाल जी ने याँ पैसला किया कि वह सेड जी की उंगली को काट कर छला बहा निकाल लेंगे उसके मन के इस भाव को जानकर मतार रुकमणी विचलित हो गई उन्होंने मन ही मन प्रभु जी से कहा हेत्रेलो की नाथ आप इस संसार के पालन करता है आपकी एक उंगली पर पूरा धरा तल्टिका हुआ है और यह अज्यानी जगत के स्वामी की उंगली को काटने की बात कर रहा है हे नाथ हे नारायन अब आप अपने वास्तविक रूप में आईए और इस अज्यानी की अज्यानता को दूर करिये क्योंकि यह अज्यानी यह नहीं जानता कि यह क्या करने जा रहा है रुकमणी जी की बातों को सुनकर प्रभुजी मंद मंद मुस्कुराए और मन ही मन माता से कहने लगे हे प्रिये तुम इतनी विचलित क्यों हो यह अज्यानी चाहकर भी ऐसा नहीं कर पाएगा मुझे अपने इस भक्त के साथ ठोली करने में बड़ा ही आनन्द आ रहा है मैं देखना चाहता हूँ कि यहां और क्या करने वाला है प्रुकमणी जी इस बात के लिए राजी नहीं हुई और उन्होंने प्रभुजी से कहा तत्यकाल अपने वास्तविक सरूप में आईए और इस भक्त को दर्शन दीजिए जैसे ही हरपाल जी ने उंगली काटने के लिए छूरा उठाया वैसे ही प्रभुजी अपने वास्तविक मनमुहक सरूप में आगे प्रभुजी और माता रुक्मडी को वास्तविक रूप में अपने सामने खड़ा देखकर हरपाल जी को अपनी आखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था वह फौरन छूरा फेक कर प्रभुजी के चर्णों में गिर पढ़ा और रोते गिर गड़ाते हुए कहने लगा हे प्रभु मेरा अपराद छमा करने योग नहीं है आप मुझे जो कुछ चर्णा देना चाहते हैं तत्तिकाल दे लिजे आपके हातों से सज्जा पाकर मैं धन हो जाऊंगा इतना कहकर वा दोनों हात जोड़कर सर जुका कर प्रभुजी के सामने खड़ा था प्रभुजी ने अपने दोनों हातों से उसे उठाया और उसे कहने लगे हे मेरे भक्त हरपाल मैं तुमसे बिल्कुल भी नाराज नहीं हूँ मैं जानता हूँ कि तुमने गलत काम किये हैं लेकिन उन पैसों को तुमने अपने उपर या अपने पैवार पर खर्च नहीं क्या बलकि धर्म के कारियों में लगाया जिन घरों से तुमने अनाज चोरी क या वे लोग कभी भी धान धर्म नहीं करते थे इसलिए उनके यहां चोरी किये गए अनाज को भंडारे में लगा कर तुमने उन्हें पुन्न का भागिदार बना दिया हे भक्ति शिरो मारी हरवाल मैं तुम्हारी भक्ति से बहुत अधिक प्रशन हूँ आज से मैं तुम्हें या वरदान देता हूँ कि तुम्हारा या भंडारा कभी नहीं रुकेगा ये सारे हीरे जवहराद, हीरे आभुशरत तुम्हारे लिए हैं, तुम इन्हें आपने साथ लेकर जाओ, तभी हर पार जी बोले कि हे प्रभू, आपने दर्शन दिये, इसके लिए मैं आपको कोटी-कोटी धन्यवात करता हूँ, मैं आज से आपका प्रतार्थ हो गया, हे प दियुकार कर ले, तो मैं धन हो जाओंगा, दरसल इस भंडारे के कार को करने का श्रे मुझे नहीं, मेरी पतनी को जाता है, जिसने मुझ से यह कार करने के लिए प्रेरित क्या ही भगवन, मेरी छोटी सिव्विंती है, मेरी पतनी को भी दर्शन देकर उसे भी ग्रतार्थ क प्रभुजी ने उसकी इस इच्छा को सहर्ष सिवकार कर लिया आप दोनों पती-पत्नी प्रभुजी और माता रुक्मणी के दर्शन को पाकर धन हो गये थे उस दिन के बाद से उन पती-पत्नी के सभी कष्टों का आंत हो गया तो यह थी भक्त शिरोमणी हरपाल जी की कथा उसे हर भक्त को सुनने चाहिए बोलो शामा शाम सुन्दर की जै बोलो राधा कृष्ण की जै बोलो द्वार का धीश मातर मणी की जै बोलो दोलो राधा की जै